सल्मान की सिकंदर में विलिन बनेंगे कटपा इंटर्व्यू में एक्टर सत्यराज ने खुद किया कनफर्म फिल्म में पहली बार साथ काम करेंगे सल्मान और रश्मिका सल्मान खान की अगली फिल्म सिकंदर में साउद के मश्हूर एक्टर सत्यराज की एंट्री हो गई है चर्चा है कि वो इस फिल्म में सल्मान के अपोजिट विलिन के रोल में नजर आएंगे बता दें कि सत्यराज ने बाहु बली फ्रेंचाइजी में कटपा का किरदार निभाया था अक्टर ने खुद हाल ही में दिये एक इंटर्व्यू में बताया कि वो सिकंदर में कास्ट कर लिये गए हैं उन्होंने यह जानकारी भी दी कि सल्मान स्टारर इस फिल्म में वो विलिन के रोल में नजर आएंगे जिसका निर्देशन ए आर मुरुगदास कर रहे हैं इससे पहले इसी महीने 9 माई को मेकर्ज ने फिल्म से जोड़ी एक और अनाउंस्मेंट की थी मेकर्ज ने बताया था कि फिल्म में सल्मान के अपोजिट रश्मिका मंदाना को कास्ट किया गया है मेकर्ज ने लिखा था हम सल्मान के अपोजिट फिल्म सिकंदर में रश्मिका का स्वागत करते हैं दोनों का ओन स्क्रीन मैजिक देखने के लिए इंतजार नहीं कर सकते। इस फिल्म में सलमान और रश्मिका पहली बार साथ काम करेंगे। वहीं इसे गजनी और हॉलिडे जैसी फिल्में डायरेक्ट करने वाले ए आर मुरुगदास डायरेक्ट करेंगे। वहीं साजिद नाडियाडवाला इसके प्रोड्यूसर होंगे। फिल्म अगले साल ईद पर रिलीज होगी। प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला के साथ सलमान जुडवा, मुझसे शादी करोगी और किक समेत कई हिट फिल्में दे चुके हैं। वहीं सिकंदर से पहले मुरुगदास और सलमान साथ में 2014 में रिलीज हुई फिल्म जै हो पर भी काम कर चुके हैं। मुरुगदास उस फिल्म के राइटर थे।